तो आज हमारा जो टॉपिक होगा वो क्लास 12th के लिए है, जो कि है LC oscillations. ठीक है, तो आज हम क्लास 12th के लिए टॉपिक डिस्कस करेंगे कि LC oscillations क्या होता है। देखिए, सबसे पहले LC oscillations हमारे पास एल फॉर इंडक्टर, एल का मतलब हो गया कॉइल, इंडक्टर, एंड सी का मतलब हो गया कैपेसिटर। इसका मतलब ऑसिलेशंस, इसका मतलब ये है कि हमारे पास एक इंडक्टर है और हमारे पास एक कैपेसिटर है। तो जब आप कैपेसिटर के, कैपेसिटर को इंडक्टर के साथ कनेक्ट करेंगे थ्रू की के टू, और साथ में जब आप कैपेसिटर को कनेक्ट करेंगे एक बैटरी के साथ और साथ में आप एक की लेंगे, और जब आप यहाँ पे क्या होगा, जब हम की, की, जब हम की वन, जब हम की के वन को प्रेस करेंगे तो ये जो बैटरी होगा ये इस कैपेसिटर को क्या करेगा, रिचार्ज करना शुरू कर देगा। और एक टाइम आएगा कि जब ये कैपेसिटर फुली चार्ज हो जाएगा, जब ये फुली चार्ज हो जाएगा तो उस, उस, उस केस में आप की वन को ऑफ कर देंगे, ठीक है, बंद कर देंगे, और उस टाइम पर आप की टू को प्रेस करेंगे। जैसे आप की टू को प्रेस करेंगे तो इस कैपेसिटर के पास जो एनर्जी थी, इलेक्ट्रिक एनर्जी, अब वो क्या हो गया, तो ये कैपेसिटर यहाँ पे काम करेगा, ये इस इंडक्टर को रिचार्ज करना शुरू कर देगा। ठीक है, तो आस्ता आस्ता से कैपेसिटर डिस्चार्ज हो जाएगा और इस कैपेसिटर के पास जो इलेक्ट्रिक एनर्जी थी वो चली जाएगी इंडक्टर के पास और बन जाएगी मैग्नेटिक एनर्जी अराउंड एल। तो उस केस में, तो उस केस में क्या होगा, तो जैस जब कैपेसिटर कंप्लीटली डिस्चार्ज हो जाएगा तो इसकी सारी इलेक्ट्रिक एनर्जी चली जाएगी इंडक्टर के, इंडक्टर के पास। Now appears has a magnetic energy around L, और उस टाइम पर यहाँ पर जो उसका मैग्नेटिक फ्लक्स होगा वो भी मैक्सिमम हो जाएगा। लेकिन जब कैपेसिटर कंप्लीटली डिस्चार्ज होगा तो उस केस में ये जो इंडक्टर है ये रिचार्ज करेगा रिवर्स डायरेक्शन में, तो ये इंडक्टर जो है ये अपोजिट डायरेक्शन में इस कैपेसिटर को दोबारा से चार्ज करेगा। ठीक है, तो आस्ता आस्ता जो है मैग्नेटिक एनर्जी जो कि इंडक्टर के पास थी वो चली जाएगी कैपेसिटर के पास और दोबारा से इसकी जो इलेक्ट्रिक एनर्जी है वो इंक्रीज हो जाएगी। इसका मतलब हमने कैपेसिटर को सिर्फ एक ही बार चार्ज प्रोवाइड किया विद हेल्प ऑफ बैटरी, तो उसके बाद ये जो चार्ज है ये ऑसिलेट हुआ किसके बीच में, कैपेसिटर और इंडक्टर के बीच में। तो now that is called LC oscillations. तो थोड़ा सा सेटअप देखते हैं। देखिए, सबसे पहले आप एक काम करें, सबसे पहले हम एक कैपेसिटर लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले एक कैपेसिटर सी, सबसे पहले हम एक कैपेसिटर लेंगे और इस कैपेसिटर को किसके साथ कनेक्ट करेंगे, एक इंडक्टर के साथ। ठीक है, तो कैपेसिटर का एक एंड आप जोड़ेंगे इंडक्टर के इस एंड के साथ और कैपेसिटर का जो दूसरा एंड होगा वो जोड़ेंगे इंडक्टर के दूसरे एंड के साथ और साथ में जोड़ेंगे आप एक की के टू। ठीक है, उसके बाद हम एक सेल लेंगे, ठीक है, और एस, और इस सेल को हम जोड़ेंगे कैपेसिटर के साथ और इस सेल का जो नेगेटिव टर्मिनल होगा उसके साथ आप एक की जोड़ेंगे और उसके बाद उसे आप कनेक्ट कर देंगे कैपेसिटर के साथ। उसके बाद सबसे पहले हम की वन को प्रेस करेंगे। जैसे आप की वन को प्रेस करेंगे, प्रेस करने का मतलब होता है जब आप ऑन करेंगे, ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर जो सेल लगा होगा, the cell charges the capacitor. तो जैसे आप की वन को प्रेस करेंगे तो उस केस में ये जो यहाँ पे सेल लगा हुआ है ये क्या करेगा, ये इस कैपेसिटर को चार्ज करेगा, ठीक है। तो उस केस में इस कैपेसिटर का जो पोटेंशियल होगा वो मैक्सिमम हो जाएगा। तो when we press key K one, the cell the cell charges the capacitor to potential V is equal to Q by C, where V is the potential of capacitor, Q is the charge and C is the capacitance, ठीक है। तो उस केस में some energy from the cell is stored in the capacitor in the form of electrostatic energy. तो जैसे जैसे तो यहाँ पर जब सेल इस कैपेसिटर को चार्ज करेगा तो इस कैपेसिटर के अंदर एनर्जी स्टोर्ड हो जाएगी। कौन सी एनर्जी स्टोर्ड हो जाएगी? इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी, ठीक है। उसके बाद आप एक काम करें, उसके बाद आप की वन को ऑफ करें, तो when we switch off key K one, तो आप के इस वाली की को ऑफ कर दें और की टू को आप प्रेस कर दें, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, the capacitor starts discharging. तो उस केस में यहाँ पर जो कैपेसिटर था इसके पास, इसके पास जो एनर्जी था ये तो फुली चार्ज था, लेकिन जैसे आप की वन को ऑफ कर देंगे और की टू को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर जो कैपेसिटर है वो कैपेसिटर है ये डिस्चार्ज होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, थ्रू एल। और उसके बाद when capacitor is completely discharge, discharge का मतलब ये होगा कि ये कैपेसिटर जो है अब इंडक्टर को चार्ज करेगा। कैपेसिटर के पास जो इलेक्ट्रिक एनर्जी थी वो कहाँ चली जाएगी, इंडक्टर के पास, और वो अपीयर हो जाएगी एज ए मैग्नेटिक एनर्जी, ठीक है। तो उसके बाद when capacitor is completely discharge, the energy stored in the capacitor in the form of electric energy, तो यहाँ पे क्या होगा, when capacitor is completely discharge, the energy stored in capacitor appears in the form of magnetic energy. तो जब यहाँ पे कैपेसिटर कंप्लीटली डिस्चार्ज हो जाएगा तो ये क्या करेगा, तो इसकी जो इलेक्ट्रिक एनर्जी थी वो कहाँ चली जाएगी, इंडक्टर के पास, और इंडक्टर के पास कौन सी एनर्जी रह जाएगी, मैग्नेटिक एनर्जी अराउंड एल। उसके बाद when capacitor is completely discharge, the energy stored in the capacitor appears. तो कैपेसिटर के पास जो एनर्जी स्टोर्ड थी in the form of electrostatic energy वो अपीयर, वो किसके प-, अब वो क्या होगा, क्योंकि कैपेसिटर किसको चार्ज करना शुरू कर देगा, इंडक्टर को, तो यहाँ पे इसके बाहर से एक मैग्नेटिक फ्लक्स बनेगा, मतलब एक मैग्नेटिक एनर्जी बनेगी अराउंड एल, ठीक है। उसके बाद as soon as discharge of the capacitor is complete, तो जैसे जैसे कैपेसिटर कंप्लीटली डिस्चार्ज हो जाएगा तो कैपेसिटर से करंट फ्लो होना, मतलब कैपेसिटर से जो करंट फ्लो हो रही थी टुवर्ड्स एल वो बंद हो जाएगी, क्योंकि कैपेसिटर के पास कोई चार्ज नहीं रहेगा। तो उस केस में मैग्नेटिक फ्लक्स अराउंड एल, तो उस केस में इंडक्टर के बाहर से जो मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक्ड होगा वो भी डिक्रीज होना, कम होना शुरू हो जाएगा। इसकी वजह से क्या होगा, therefore an induced EMF is produced. तो उस केस में यहाँ पर एक इंड्यूस्ड ईएमएफ बनेगा, एक, एक इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स बनेगी, और वो क्या करेगा, वो क्या करेगा, वो क्या करेगा, Which starts recharging the capacitor, और वो जो ईएमएफ है वो इस कैपेसिटर को दोबारा से रिचार्ज करना शुरू कर देगा इन अपोजिट डायरेक्शन, ठीक है। When when capacitor is recharge completely, तो जब यहाँ पर कैपेसिटर कंप्लीटली दोबारा से रिचार्ज हो जाएगा तो यहाँ पर जो इंडक्टर के पास जो एनर्जी थी मैग्नेटिक एनर्जी अराउंड एल, वो रीअपेयर्स हो जाएगी दोबारा किस फॉर्म में, electric energy around C, and ये प्रोसेस ऐसे ही चलता जाएगा। उसके बाद इसका मतलब ये है the energy taken once from the cell, तो इसका मतलब हमने क्या किया, हमने एक ही बार सेल से एनर्जी ली और किसको दिया, कैपेसिटर को दिया, ठीक है। तो कीप्स ऑन ऑसिलेटिंग, तो उसके बाद आपने सेल की हेल्प से आपने क्या किया, कैपेसिटर को एनर्जी दिया, इसको फुली चार्ज कर दिया और उसके बाद आपने की वन को ऑफ कर दिया, ठीक है। तो उसके बाद वो जो एनर्जी थी, वो जो चार्ज था, वो किसके बीच में ऑसिलेट हुआ, सी और एल के बीच में, तो इसलिए इसका नाम पड़ा LC oscillations, ठीक है। तो कहता है द एनर्जी टेकन वंस, तो हमने एक ही बार सेल से एनर्जी ली और किसको दी, कैपेसिटर को दी। उसके बाद कीप्स ऑन ऑसिलेटिंग, उसके बाद जो एनर्जी थी वो ऑसिलेट होने लगी किसके बीच में, कैपेसिटर और इंडक्टर के बीच में, ठीक है। उसके बाद if circuit has no resistance, अगर इस सर्किट में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होगा तो इसका मतलब ये होगा कि यहाँ पर कोई एनर्जी लॉस नहीं होगा, और अगर यहाँ पे कोई भी एनर्जी लॉस नहीं होगा तो उस केस में यहाँ पर जो ऑसिलेशन बनेगी वो कैसी बनेगी, कांस्टेंट एम्पलीट्यूड, मतलब यहाँ पर जो ऑसिलेशन बनेगी वो कैसी होगी, एक ऐसी ऑसिलेशन होगी जिसका कांस्टेंट एम्पलीट्यूड होगा, और ऐसी ऑसिलेशन को हम कहते हैं अनडैम्ड ऑसिलेशंस। तो अनडैम्ड ऑसिलेशंस ऐसी ऑसिलेशंस होती हैं जिसमें जो वेव का एम्पलीट्यूड होता है वो एक जैसा होता है, कांस्टेंट होता है। उसके बाद लेकिन अगर हम एक्चुअल प्रैक्टिस में देखें, now there is some loss of energy, ठीक है, but in actual practice, but actual practice में अगर हम देखें तो there occur some loss of energy, लेकिन यहाँ पर एक्चुअल में जो है कुछ एनर्जी लॉस तो होता ही है। तो उस केस में therefore amplitude of oscillation goes on decreasing. तो अगर यहाँ पर रेजिस्टेंस होगा, अगर यहाँ पर लॉस ऑफ एनर्जी होगा, तो यहाँ पर जो एम्पलीट्यूड बनेगा, उस वेव का जो एम्पलीट्यूड बनेगा, ऑसिलेशन का जो एम्पलीट्यूड बनेगा, वो भी डिक्रीज होगा, ठीक है। तो अगर आप देखें यहाँ पर एम्पलीट्यूड ज़्यादा, फिर कम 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 डिक्रीज हो रहा है, लास्टली बिल्कुल जीरो पर आ रहा है, ठीक है। तो therefore amplitude of oscillations goes on decreasing, तो these oscillations are called damped oscillations. तो डैम्ड ऑसिलेशंस ऐसी ऑसिलेशंस होती हैं जिनमें जो वेव का एम्पलीट्यूड होता है वो क्या होता है, डिक्रीज होता है, ठीक है। Thank you.